कुछ फ्रेंड्स को दिखाया जाता है जो उस वक्त पार्टी सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। उन फ्रेंड्स में एक लड़की जिसका नाम कोर्टनी होता है, अपने दोस्तों के ही कहने पर वो एक application को डाउनलोड करती है जिसका नाम होता है countdown. ये application बेसिकली ये बताती है कि आप कब तक जिंदा रहेंगे और यहाँ तक कि आपकी डेथ की प्रेडिक्शन भी करती है। वहाँ बैठे हुए बाकी लोगों के countdown तो काफी अच्छे आते हैं, लेकिन कोर्टनी के लिए वो application बताती है कि उसके पास जिंदा रहने के लिए सिर्फ 3 घंटे रह गए हैं और उसके बाद वो मर जाएगी। कोर्टनी इस बात को लेकर काफी वरीड हो जाती है और यहाँ तक कि वो अपने फ्रेंड इवन के साथ भी उसकी कार में घर नहीं जाती, बल्कि वो पैदल ही अपने घर जाती है। और अपने घर तक पहुँचते पहुँचते रास्ते में उसे कुछ ना कुछ दिखाई देता है और ऐसे लगता था कि जैसे कोई उसे फॉलो कर रहा है। इस application की तरफ से उसके पास एक नोटिफिकेशन भी आता है कि आपने यूजर एग्रीमेंट को तोड़ दिया है। और फिर हम देखते हैं कि जैसे ही वो घर आती है, कुछ देर गुजरने के बाद ही एक अनसीन एंटिटी उसे मार डालती है। और यही नहीं, उसकी मोबाइल का टाइमर भी बिल्कुल जीरो हो जाता है, जिससे ये प्रूव हो जाता है कि ये application कोई मजाक नहीं थी। और उसी वक्त हमें ये भी दिखाया जाता है कि इवन की कार क्रैश हो जाती है और एक ट्री की ब्रांच उसी सीट पर जा लगती है जहां पर कोर्टनी ने बैठना था। इससे ये बात तो साफ प्रूव हो गई है कि कोर्टनी की डेथ तो कंफर्म थी। फिर कुछ टाइम गुजर जाने के बाद हमें एक ट्रेनी नर्स दिखाई जाती है जिसका नाम Quinn होता है और ये ही movie की मेन कैरेक्टर है। उस वक्त वो एक हॉस्पिटल में काम करती है और यही वो हॉस्पिटल था जहां पर इंजर्ड इवन भी था। इवन जो कि एक क्लोज जगह पर बैठा हुआ था और वो Quinn को भी इस application के बारे में बताता है कि उसने भी ये countdown application डाउनलोड की थी और उसके पास जिंदगी के सिर्फ चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं। लेकिन Quinn उसे इन बातों पर बिलीव करने से मना करती है, जिस पर वो कहता है कि कोर्टनी के साथ भी वही हुआ जो इस application में लिखा हुआ था। और वो ये भी कहता है कि मुझे पता है मेरी डेथ सर्जरी के दौरान ही होगी और इसी वजह से वो सर्जरी को अवॉइड करना चाहता था। अब इवन को समझाने के बाद Quinn के कुछ को-वर्कर्स इस application को डाउनलोड करते हैं और उन सब के नंबर्स काफी अच्छे होते हैं, इसका मतलब ये होता है कि वो काफी अरसा तक जिंदा रहेंगे। और तभी अचानक से एक लड़की हॉस्पिटल में आती है जिसने कुछ ड्रग्स ले ली थी और उसकी वजह से वो सांस नहीं ले पा रही थी। असल में वो लड़की जिंदा नहीं थी, वो मर चुकी थी, लेकिन डॉक्टर फिर भी एक मेडिसिन एक सिरिंज के जरिए उसमें इंजेक्ट करते हैं और देखते ही देखते वो जिंदा हो जाती है। अब Quinn भी इस application को डाउनलोड कर लेती है, लेकिन वो इस बात से परेशान हो जाती है कि जिंदा रहने के लिए ज्यादा से ज्यादा उसके पास 3 दिन है, उसके बाद वो मर जाएगी, जिसको लेकर वो काफी परेशान होती है। इवन जो कि अपनी सर्जरी को स्किप कर चुका था और हॉस्पिटल की इमरजेंसी से एग्जिट की तरफ आता है और ठीक उसी वक्त उसकी मोबाइल पर भी उस application की तरफ से मैसेज आता है। और वो मैसेज क्या था? वो मैसेज ये था कि आपने यूजर एग्रीमेंट को तोड़ दिया है। और तभी एक डीमन कोर्टनी के रूप में उसके सामने आती है और उसे नीचे फेंक देती है और ऑन the spot उसकी डेथ हो जाती है। अब Quinn को कुछ डॉक्यूमेंट्स लेने अपने घर जाना था और वो अपनी छोटी बहन जॉर्डन को उसके एक फ्रेंड के साथ कबर्ड में बंद पाती है। असल में उन दोनों सिस्टर्स की ज्यादा बनती नहीं थी। नेक्स्ट डे Quinn को ये पता चलता है कि इवन की डेथ हो गई है और फिर वो सीक्रेटली उसकी बॉडी और उसके सेल फोन को चेक करती है। तब उसे पता चलता है कि उसके मोबाइल का काउंटडाउन 0 हो चुका था और ठीक उसी वक्त इवन की डेथ हो गई थी। वो काफी परेशान नजर आती है और फिर उसके पास भी इस application से मैसेज आता है कि user agreement is broken. Quinn इस application के बारे में डिटेल से चेक करती है। तब उसे ये पता चलता है कि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है, मतलब ये application बहुत सारे लोगों की जिंदगियों से खेल चुकी है। वो एक वीडियो भी देखती है जहां पर एक लड़की इस application के बारे में बता रही होती है और वीडियो के दौरान ही उसकी डेथ हो जाती है। इसके बाद वो कमेंट्स को रीड करती है जिस पर लोगों ने इसको फेक कहा था। तब वो थोड़ी रिलैक्स हो जाती है और ठीक उसी वक्त उसे वहां पर इवन का गोस्ट नजर आता है। वो काफी घबरा जाती है। जब वो देखती है तो वहाँ कोई नहीं होता। वो तंग आकर अपने मोबाइल को तोड़ देती है, लेकिन टूटने के बाद भी मोबाइल में टाइमर चलता रहता है। वो अपार्टमेंट से बाहर आकर अपनी गाड़ी में छुप जाती है और वहीं पर सो जाती है। तब सुबह उसे उसकी बहन जॉर्डन आकर उठाती है। जॉर्डन जब Quinn का मोबाइल देखती है तब उसे भी इस application के बारे में पता चल जाता है। उन दोनों सिस्टर्स के दरमियान लड़ाई हो जाती है क्योंकि जॉर्डन अपनी सिस्टर Quinn के साथ एक दिन के लिए रहना चाहती थी, जिसकी वजह ये थी कि उसका ख्याल रखने के लिए एक ओल्ड लेडी को हायर किया था, लेकिन वो उनके साथ नहीं रहना चाहती थी, इसलिए वो Quinn के साथ रहने पर इंसिस्ट करती है। लेकिन Quinn इस application को लेकर काफी डरी होती है और वो किसी सूरत में उसे अपने साथ रखने पर एग्री नहीं होती। और जाते जाते वो Quinn को कहती है कि मैं भी इस application को डाउनलोड करूंगी। Quinn बहुत ज्यादा पैनिक हो जाती है और वो एक शॉप में जाकर एक नया सेल फोन परचेज करती है। लेकिन यहाँ पर हैरत की बात यह है कि उस न्यू मोबाइल में खुद ब खुद ये application डाउनलोड हो जाती है। कार के अंदर एक डिमोनिक एंटिटी उस पर अटैक करती है और इस दौरान उससे एक एक्सीडेंट भी हो जाता है और वो कार से बाहर आकर काफी डर जाती है। और वहीं पर उसे एक लड़का मैट मिलता है जिसके मोबाइल में भी सेम application डाउनलोड थी और उसके पास भी बहुत कम वक्त बचा था। वो दोनों एक बार में जाते हैं और इस application के यूजर एग्रीमेंट को पढ़ने के लिए एक ड्रंकर के मोबाइल में वो इस application को इंस्टॉल करते हैं और ये application ये भी बता देती है कि पार्टिकुलर पर्सन ने कहां पर मरना है, यानी उसकी लोकेशन क्या होगी। लेकिन जितने लोग भी मरे उन सब ने यूजर एग्रीमेंट को तोड़ दिया क्योंकि उन्होंने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया था। दूसरी तरफ मैट को वॉशरूम में उसके छोटे भाई का डिमोनिक रूप नजर आता है जो कि उस पर अटैक कर देता है, लेकिन फिर भी वो बच जाता है। इसके बाद वो दोनों एक फादर के पास जाते हैं और फादर उन्हें बताते हैं कि इस application का कोड उनकी हेल्प कर सकता है कि आखिर ये बला है क्या चीज। फादर डीमन का नाम सुनते ही काफी एक्साइटेड हो जाते हैं और एंशिएंट टाइम में बाइबल के एक वर्जन में बताई गई फोकलोर को उनके सामने प्रेजेंट करते हैं कि काफी अरसा पहले एक प्रिंस था जिसके फादर काफी बीमार थे। अब राजा तो बीमारी की वजह से लड़ नहीं सकते थे, तो प्रिंस को ही आर्मी को लीड करना था। लेकिन ऐसा करने से पहले प्रिंस एक जिप्सी वुमेन के पास अपना फेट जानने के लिए जाते हैं, जो उन्हें एक स्क्रॉल देती है और कहती है कि इसमें जो कुछ भी लिखा है वो उससे बचेगा नहीं और कभी भी इस चीज को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल नहीं करना। और जब प्रिंस उस स्क्रॉल को ओपन करते हैं तब उसमें टाइमर था और वो तब का टाइमर था कि अगर वो जंग लड़ेंगे तो तब उनकी डेथ हो जाएगी। अब प्रिंस उस लेडी की बातों को सुनते हुए अपने छोटे भाई को जंग लड़ने के लिए भेजते हैं, लेकिन प्रिंस का छोटा भाई जंग को जीत लेता है। अब प्रिंस दोबारा से उस औरत के पास जाते हैं और उसे ये बताते हैं कि उसके लिए मौत आ रही है, जिसके रिप्लाई में वो लेडी कहती है कि ये कोई मौत नहीं है बल्कि ये एक डीमन है जिसका नाम Ozhin है और बहुत ही खतरनाक किस्म का डीमन है ये, जो उसे एक आसान मौत तो नहीं देगा बल्कि उसे तड़पा तड़पा कर मारेगा। और जाहिर सी बात है ऐसा कोई जालिम ही कर सकता है। और उस प्रिंस को ठीक उसी वक्त मौत आती है जब उस स्क्रॉल में लिखा था, और उस स्क्रॉल का टाइम बिल्कुल एज it is उस टाइमर जैसा ही है जो उस ऐप में था। तो अब हम ये कह सकते हैं कि ये ऐप उस फोकलोर का एक मॉडर्न वर्जन था और ये कहाँ से आया, किसने इसको स्टार्ट किया, किसने बनाया, इसके बारे में कुछ भी नहीं पता चला। अब वो दोनों उस मोबाइल शॉप ऑनर के पास जाते हैं जहाँ से Quinn ने मोबाइल परचेज किया था और वो उसे कहते हैं कि वो उनके लिए इस ऐप को हैक करेगा और लालच में आकर वो इस बात के लिए एग्री हो जाता है। और ये ऐप कोई छोटी मोटी ऐप नहीं थी बल्कि 60 GB की ऐप थी, जिसको देखकर वो हैरान हो जाते हैं कि एक सिंपल सा टाइमर ऐप इतना बड़ा और इतना कॉम्प्लिकेटेड कैसे हो सकता है। वो उसके कोड को भी क्रैक करता है, वहां पर कुछ लिखा होता है और Quinn उसकी पिक्चर बना लेती है। इसके अलावा वहां पर बहुत सारे यूजर्स थे जिनकी लाइफ का टाइम चल रहा था और वहां पर स्पेसिफिक नाम जॉर्डन का भी होता है, जिससे ये बात क्लियर थी कि उसने भी इस ऐप को डाउनलोड कर लिया है और उसकी जिंदगी के घंटे महीने कोई ज्यादा बड़े नहीं थे बल्कि Quinn के आसपास ही थे। अब वो ऑनर इस ऐप के कोड को चेंज करके खुद का, Quinn का, जॉर्डन और मैट चारों का एज टाइम बढ़ा देता है और वो ये सोचते हैं कि अब सब नॉर्मल हो गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। लेट नाइट हम देखते हैं कि Quinn और मैट अभी भी साथ ही होते हैं, वो आपस में बातें कर रहे होते हैं। आधी रात को जब Quinn की आंख खुलती है तब वो देखती है कि मैट ने उसके ऊपर हाथ रखा हुआ है और तभी मैट तो बाहर से अंदर आता है, तो फिर वो किसका हाथ था? और तभी साथ लेटा हुआ डीमन उस पर अटैक कर देता है। उनके मोबाइल्स में उनकी लाइफ टाइमर एक बार फिर से अपडेट हो जाते हैं, जिसको लेकर वो फिर से परेशान हो जाते हैं। तब Quinn को इस बात का रियलाइज होता है कि जॉर्डन की जान भी खतरे में है और दूसरी तरफ जॉर्डन पर उसकी मदर का डिमोनिक रूप अटैक करता है और वो तीनों मिलकर फिर से उस फादर के पास जाते हैं। मैट उस फादर को इस ऐप का कोड वर्जन दिखाता है, जिसे पढ़कर ये पता चलता है कि ये एक कर्स है जिसे तोड़ा भी जा सकता है, यानी अगर कोई टाइम से पहले ही मर जाए या फिर कोई टाइमर को ही हरा दे तो इस कर्स को तोड़ा जा सकता है। और जाहिर है कोई भी मरना नहीं चाहता और वो डिसाइड करते हैं कि वो इस टाइम को ही बीट करेंगे और अगर एक सेकंड से भी टाइमर बीट हो गया तो वो इसमें कामयाब हो जाएंगे। अब ये सब मिलकर साल्ट और ग्लू का एक प्रोटेक्टिंग सर्कल बनाते हैं और वो ओजिन डीमन उन पर अटैक कर देता है। और देखते ही देखते ओजिन मैट के छोटे भाई के रूप में उसके सामने आता है और उसकी तरफ बढ़ते हुए वो एक पांव सर्कल से बाहर निकाल देता है और फौरन वो डीमन अपने असली रूप में आकर मैट को वहां से खींचकर ले जाता है। Quinn जो कि मैट को बचाना चाहती थी वो बाहर जाकर उसे चेक करती है। तब वो देखती है कि मैट बिल्कुल सही सलामत उसके सामने खड़ा है और सडन एक कार मैट को टक्कर मारकर उसे उड़ा देती है, जिससे वाजिया हो गया था कि इनका तरीका कामयाब नहीं हुआ और मैट भी मौके पर ही मर जाता है। Quinn जॉर्डन को लेकर उसी हॉस्पिटल में जाती है जहां पर उसे बाकी नर्सेज से ये पता चलता है कि डॉक्टर ने उनको अब्यूज करने की कोशिश की है। Quinn ये सोचती है कि वो डॉक्टर सल्विन को मारकर उसकी 57 इयर्स की लाइफ को ले सकती है। Quinn एक के बहाने से डॉक्टर को एक बेसमेंट में बुलाती है और अभी वो डॉक्टर को मारने ही वाली होती है, तब वो डीमन ओजिन वहां आकर डॉक्टर को बचा लेता है, क्योंकि टाइम से पहले कोई भी मारा नहीं जा सकता। अब एक तरफ तो डीमन ओजिन जॉर्डन को ढूंढ लेता है और उसे मारने की कोशिश करता है। डीमन ओजिन बस जॉर्डन को मारने ही वाला होता है, तभी Quinn एक ड्रग लेकर उसके सामने आ जाती है और वो कहती है कि वो खुद को मार डालेगी अगर उसने उसकी बहन को मारा तो। डीमन ओजिन अब उनकी माँ का रूप लेकर उसे रोकने की काफी कोशिश करता है कि वो ऐसा ना करे, लेकिन Quinn जिसे साफ पता था कि वो डीमन ही है, उसकी एक भी नहीं सुनती और उस ड्रग वाले इंजेक्शन को खुद को लगा लेती है, जिससे वो बेहोश हो जाती है और देखते ही देखते मर जाती है। और इसके साथ ही ओजिन भी खत्म हो जाता है। जॉर्डन अपनी बहन को मरा हुआ देखकर काफी रोती है। तभी वो उसकी बाजू पर देखती है नार्कन वर्ड लिखा हुआ देखती है और वहीं पर एक इंजेक्शन जो मेडिसिन थी, और जैसे ही वो उसे Quinn की बाजू पर लगा देती है, देखते ही देखते वो जिंदा हो जाती है। बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा movie के स्टार्ट में उस लड़की के साथ हुआ था और दोनों के ही टाइमर रुक जाते हैं, जिससे ये प्रूव हो जाता है कि वो अपने इस प्लान में कामयाब हो गई है और वो कर्स उन दोनों के ऊपर से खत्म हो गया है। Quinn के मोबाइल में एक नोटिफिकेशन आता है कि countdown 2.0 उसके मोबाइल में इंस्टॉल हो गया है, जिससे ये वाजिया था कि अब डीमन ने भी खुद को अपडेट कर लिया है और उनके साथ शायद फिर से कुछ ना हो सकता है। उसी रात को शॉप के ऑनर को उसकी फ्रेंड के साथ बैठा हुआ देखते हैं और जैसे ही वो वॉशरूम में जाती है वो उसका मोबाइल चेक करता है और वहां पर काउंटडाउन ऐप की तरफ से एक मैसेज आता है जो सबके पास आता था कि आपने यूजर एग्रीमेंट को तोड़ दिया है, और वो क्या था, इस ऐप को हैक करना। और तभी सारे रेस्टोरेंट्स की लाइफ ऑफ हो जाती है और वो डीमन उससे भी मार डालता है और इसी के साथ movie एंड हो जाती है।